Hello student, this is Anita Sharma. Today we will read chapter 5 of class 4 Hindi. चलिए पढ़ते हैं चैप्टर फाइव सवारी हूँ मैं बड़ी निराली। इसमें साइकिल अपने बारे में क्या बता रही है, इस चैप्टर में हम पढ़कर जानते हैं। हल्के से पैडल मारो तो सर से चल देती हूँ। थोड़ी सी जगह में बिना शोर मचाए अपना रास्ता बनाती हुई चलती चली जाती हूँ। फिर चाहे खेत खलिहान हो या उबड़ खाबड़ रास्ता हो। सवार की भी तारीफ़ है भाई, दो पहियों पर कैसे संतुलन बनाए हुए मुझे सर्राटे से चलाते हैं। सुबह सुबह ठंडी हवा में निकल जाऊँ तो बहुत से लोगों से मिलती हूँ। अखबार वाला, रद्दी वाला, दूध वाला, छुरी चाकू तेज करने वाला या पौधे वाला, सबकी चलती फिरती दुकान हूँ मैं। डाकिए आज भी मेरे साथ ही घर घर जाकर पत्र बांटते हैं। साइकिल कह रही है कि हल्के से पैडल मारो तो मैं सर से चल देती हूँ और थोड़ी सी ही जगह में अपना रास्ता बना लेती हूँ। चाहे वो खेत हो, उबड़ खाबड़ रास्ता हो या ऊँची नीची सड़क हो, जहाँ भी हो, मैं वहाँ पर आराम से चलती चली जाती हूँ। सवार की तो बहुत तारीफ़ है, यानी बहुत बड़ी प्रशंसा है कि वह किस तरह से दो पहियों पर संतुलन बनाते हुए मुझे इतनी आराम से चलाते हैं। सुबह सुबह की ठंडी हवा में जब निकल जाऊँ तो बहुत से लोगों से मिलती हूँ, जैसे अखबार वाला, रद्दी वाला, दूध वाला, छुरी चाकू तेज करने वाले आदि जो होते हैं, इनकी तो मैं एक चलती फिरती दुकान हूँ, यानी ये मेरे द्वारा ही अपने काम करते हैं। डाकिए आज भी घर घर पत्र बांटते हैं, साइकिल पर बैठकर ही मेरी मदद से ही वे घर घर पत्र बांटते हैं। आप जान गए मैं कौन हूँ। आपसे मेरा परिचय साइकिल या बाइसिकल के नाम से है। दो पहियों की सवारी हूँ मैं। आप यह तो जान ही गए होंगे कि मेरा क्या नाम है, मैं कौन हूँ। मैं हूँ साइकिल। इंग्लिश में मुझे बाइसिकल भी कहते हैं। बाकी सवारियाँ मशीन की या पशुओं की मदद से चलती हैं। मैं तो केवल सवार की मर्ज़ी से ही चलती हूँ। जब ब्रेक लगाओ तो झट से रुक जाती हूँ। सवार भी आनंद उठाए, मुझे भी आनंद आए। कभी कभी तो पूरा परिवार ही मेरी सवारी करने हवा खाता हुआ निकल पड़ता है। मेरी सुरीली घंटी सबके कानों को संगीत में लगती है। घंटी द्वारा ही अपने आने की सूचना देकर मैं संकरी से संकरी जगह से चुपचाप निकल जाती हूँ। जिधर हैंडल घुमाया उधर ही मुड़ जाती हूँ। जो बाकी सवारियाँ हैं जैसे स्कूटर, मोटरसाइकिल, कार वगैरह, वे सब मशीन और पशुओं की मदद से चलती हैं। पशुओं की मदद से चलने वाले भी बहुत सारे हैं, जैसे घोड़ा, तांगा, इस तरह की जो सवारियाँ वह पशुओं की मदद से चलती हैं। तो मैं तो केवल उसकी सवार की मर्ज़ी से ही चलती हूँ। जब उसका मन करता है वो मुझे चल देता है लेकर, और जहाँ उसे रोकना होता है वो ब्रेक लगाता है और मैं झट से रुक जाती हूँ। तो उसको भी चलाने में बड़ा आनंद आता है, सवार को भी, और मुझे भी आनंद आता है। कभी कभी तो मेरी सवारी पूरा परिवार ही करने लग के लिए निकल पड़ता है।
मेरी सुरीली जो घंटी है, वह बहुत अच्छी लगती है। वह कानों को सुनने में भी बहुत अच्छी लगती है। उसकी संगीत यानी उसकी जो घंटी की जो आवाज़ है, वो बहुत ही सुरीली लगती है। घंटी द्वारा जो है मैं सूचना देती हूँ आने की और संकरी से संकरी यानी पतली से पतली जगह में भी मैं चुपचाप निकल जाती हूँ। जिधर हैंडल घुमाया उधर की तरफ़ ही मुड़ जाती हूँ। मेरे तीन पहिए वाले रूप को बच्चे बड़े चाव से चलाते हैं। मैं अपन वे अपने आप को किसी बादशाह से कम नहीं समझते हैं। उनके चेहरे की खुशी छिपाए नहीं छिपती है। मेरे लिए इससे अधिक गर्व की बात क्या हो सकती है? जब सड़कों पर कम भीड़ हुआ करती थी तो बच्चे हँसते गाते मुझे लेकर ही स्कूल जाया करते थे। तीन पहियों वाले रूप को जो बच्चे हैं, वो तीन पहिए वाले रूप जिसको रिक्शा कहते हैं, उसको चलाते हैं। वो बहुत खुश होते हैं उसको चलाकर और वे अपने आप को किसी बादशाह से कम नहीं समझते। उनके चेहरे की खुशी को देखकर, उनके चेहरे की जो खुशी होती है, वह छुपाए नहीं छिपती और उन्हें देखकर मुझे बहुत गर्व होता है। साइकिल कह रही है, जब सड़कों पर कम भीड़ हुआ करती तो बच्चे हँसते गाते जो है स्कूल जाया करते थे। बच्चे जो है साइकिल पर बैठकर ही स्कूल जाया करते थे। डॉक्टर, इंजीनियर, वकील, खिलाड़ी सभी का मैं शानदार वाहन हुआ करती थी। बस मेरे ट्यूब में हवा भरी तो उछलती कूदती हवा से बातें करती चल देती थी। पहले जो डॉक्टर, इंजीनियर और वकील थे, जब ये मोटरसाइकिल और स्कूटर वगैरह का जब आविष्कार नहीं हुआ था, तब ये भी मेरे द्वारा ही अपने काम करते थे। इनका भी मैं एक शानदार वाहन हुआ करती थी। बस मेरे ट्यूब में हवा भरो, जो साइकिल के जो पहिए होते हैं उनमें ट्यूब होती है और उसमें हवा भरो तो उछलती कूदती हवा से बातें करती हुई चल देती थी। अब धीरे धीरे मेरी जगह मोटरसाइकिल और स्कूटरों ने ले ली है, जो मुझे पीछे छोड़ तेज़ी से आवाज़ करते हुए निकल जाते हैं। युवा पीढ़ी को भी मोटरसाइकिल और स्कूटर की सवारी अच्छी भाती है। मैं कम दिखाई देने लगी हूँ। अब धीरे धीरे क्या है, अब जब नई नई चीज़ें बन गए हैं, नए नए वाहनों का आविष्कार हो गया है तो उनकी जो जगह है, जो साइकिल की जो जगह है, मोटरसाइकिल और स्कूटरों ने ले ली है। अब जो है युवा पीढ़ी जो है वो मोटरसाइकिल और स्कूटर पर सवारी करना अच्छा लगता है उसको, क्योंकि साइकिल को चलाने में मेहनत होती है और उससे ज़्यादा टाइम भी लगता है। तो इसलिए जो युवा पीढ़ी है वो मोटरसाइकिल और स्कूटर को अधिक पसंद करती है। तो इसलिए मैं अब कम दिखाई देने लगी हूँ। जानते हो मेरा आविष्कार आज से 200 साल पहले जर्मनी में हुआ था। कार्ल वान ड्राइस नाम के वन अधिकारी ने सबसे पहले मुझे बनाया। यह जानकर आश्चर्य होगा कि मैं सबसे पहले ज़मीन पर नहीं, रेल की पटरी पर चलती थी। मुझे लकड़ी से बनाया गया था। देखने में मैं आधुनिक साइकिल की तरह नहीं थी। लोग मुझे डांडी हार्स यानी काठ का घोड़ा भी कहते थे। आप यह जानते हो कि मेरा जो आविष्कार है वो 200 साल पहले जर्मनी में हुआ था।
जो वहाँ के जो वन अधिकारी थे, कार्ल वान ड्राइस नाम के जो वन अधिकारी थे, उन्होंने सबसे पहले मुझे बनाया था। आपको यह जानकर बहुत ही आश्चर्य हैरानी होगी कि जो मैं बनी थी तो मैं ज़मीन पर नहीं चलती थी, बल्कि रेल की पटरी पर, जिस तरह से ट्रेन चलती है ना, इसी तरह से रेल की पटरी पर चलती थी। मुझे लकड़ी से बनाया गया था, इसलिए मुझे जो है डांडी हार्स यानी लकड़ी काठ का घोड़ा भी कहा जाता था। मैं जो आजकल की जो साइकिल है, जो अब आधुनिक साइकिल्स हैं, उनकी तरह नहीं थी। सबसे बड़ी बात तो यह है कि मुझे रखने के लिए अधिक जगह की आवश्यकता नहीं होती है। थोड़ी सी जगह में मैं खड़ी हो जाती हूँ। सेहत के लिए मैं बहुत फ़ायदेमंद हूँ। मुझे चलाने से अच्छा खासा व्यायाम हो जाता है। न तेल की ज़रूरत, न बैटरी की, न मशीन की। मैं किसी ऐसी ऊर्जा का इस्तेमाल नहीं करती हूँ जिससे वायु प्रदूषण या ध्वनि प्रदूषण हो। मैं गर्व से कह सकती हूँ कि मैं बहुत उपयोगी पर्यावरण की दोस्त और कम लागत वाली सवारी हूँ। सबसे बड़ी बात साइकिल बता रही है कि यह है कि मैं जगह कम लेती हूँ और मैं थोड़ी सी जगह में ही खड़ी हो जाती हूँ और मुझे चलाने से एक अच्छा खासा, अच्छी खासी कसरत हो जाती है, जिससे शरीर भी सही रहता है सबका। इसलिए सेहत के लिए यानी स्वास्थ्य के लिए मैं बहुत फ़ायदेमंद हूँ। मुझे चलाने के लिए ना किसी तेल की यानी किसी पेट्रोल और डीजल की भी ज़रूरत नहीं होती है, यानी किसी ऐसी ऊर्जा का इस्तेमाल नहीं करना पड़ता जिससे कि कोई प्रदूषण हो। तो इसलिए मैं प्रदूषण और ध्वनि प्रदूषण और वायु प्रदूषण भी मेरे से नहीं होता है। तो इसलिए मैं गरीब, गर्व से या अभिमान से कह सकती हूँ कि मैं बहुत ही उपयोगी और पर्यावरण की दोस्त यानी कम खर्चे वाली सवारी हूँ। सवारी हूँ मैं बड़ी निराली, सस्ती और भरोसे वाली। पैडल मारो, सरपट दौड़ूं, हवा से बातें करती जाऊँ। नहीं चाहिए तेल मशीन, हवा भरो, करो यकीन। साइकिल कह रही है कि मैं बड़ी निराली सवारी हूँ, यानी बड़ी अनोखी सवारी हूँ, सस्ती हूँ और विश्वास वाली, यानी भरोसे वाली हूँ। बस पैडल मारो और मैं सरपट चल देती हूँ। हवा से बातें करती हुई, हवा से बातें करती हुई मैं सरपट चल देती हूँ। मुझे ना तो तेल, किसी तेल की ज़रूरत है, ना ही किसी मशीन की ज़रूरत। बस मेरे पहियों में यानी मेरी ट्यूब में हवा भरो और मुझ पे यकीन करो और लेकर चल पड़ो। तो इस प्रकार से हमने इस चैप्टर के द्वारा जाना कि साइकिल एक काफ़ी उपयोगी सवारी है। यह एक हल्की सवारी होती है। इसे बच्चे से लेकर बूढ़े तक बड़े आराम से चला लेते हैं। वह यह एक सुरक्षित सवारी मानी जाती है। इससे गिरने से ज़्यादा चोट भी नहीं लगती। साइकिल की जो कीमत है वो बहुत कम होती है। इसे चलाने में आपको अपनी ताकत लगानी पड़ती है बस। साइकिल चलाने से स्वास्थ्य भी अच्छा रहता है और अच्छी खासी एक कसरत हो जाती है। और इससे कोई प्रदूषण भी नहीं होता, क्योंकि इसको चलाने के लिए हमें ना तो किसी तेल की ज़रूरत होती है और ना ही किसी पेट्रोल, यानी किसी भी प्रकार की ऊर्जा की साइकिल में आवश्यकता नहीं होती है। इसलिए इससे प्रदूषण भी नहीं होता। जो अमीर देश हैं, वे पर्यावरण को बेहतर बनाने के लिए, यानी अपने देश के जो पर्यावरण को बेहतर बनाने के लिए वे साइकिल का इस्तेमाल करते हैं। अपने छोटे छोटे से जो काम होते हैं वो साइकिल के द्वारा ही करते हैं। इस प्रकार से हमने जाना कि यातायात के जो नए नए साधन हैं, दौड़ते भागते जीवन को सुगम और सरल तो इन्होंने बना दिया है, पर कहीं ना कहीं इनसे पर्यावरण और स्वास्थ्य पर बुरा असर पड़ता है, क्योंकि ये पेट्रोल और डीजल से चलते हैं और उनसे निकलने वाली जो गैस है वो हमारे वातावरण को दूषित करती है। इस प्रकार क्यों ना हो कि हम इस तरह के साधन का उपयोग करें जो हमारे सेहत और प्रकृति यानी वातावरण के लिए वरदान हो। इसलिए हमें भी अपने अपने जो छोटे काम हैं वो साइकिल के द्वारा ही कर लेने चाहिए, क्योंकि जो साइकिल होती है ना तो उसमें किसी लाइसेंस की जरूरत होती है और ना ही उसको चलाने के लिए हमें ज्यादा पैसे खर्च करने पड़ते हैं। बस जरा सी ताकत लगाई और वो चल देती है। इससे हमारा स्वास्थ्य भी अच्छा रहता है। तो इसलिए हमें छोटे मोटे काम अपने साइकिल के द्वारा ही कर लेने चाहिए।